वेल्कम बैक तो मैं चैनल तो दोस्तो आज इस वुडियो में हम आपको बताएंगे कि फीस पेमेंट फॉर्म आप कैसे क्रेट करेंगे इस प्रोजेक्ट में अब यहाँ पर आपको सिंपली स्टुडेंट का रोल नंबर इंटर करना है और उसकी डीडियल आपको यहाँ पर देखनों के मुल जाती थी और जो भी उसका फीस है आप यहाँ पर उसे इंटर कर देते आपकी फीस जो थी वो रिकॉर्ड यहाँ पर सेब हो जाता था तो यह जो था यह तो एक बिसिक तरीका था पर अब हमें क्या करना है अब हमें थोड़ा सा फीस वाला जो फॉर्म है इसे थोड़ा सा हमें और एडवांस बनाना है और थोड़ा सा अच्छे से डिजाइन करन है तो यह हम यहाँ पर तरीका देख लेते हैं कैसे हमें करना है तो सबसे पहले आपको एक form यहाँ पर एड़ करना होगा कर देते हैं अभी के लिए और इसे हम ओके तो इस तरीके साथ आपने की टाइटल यहां पर क्रियेट कर लिया अब हमें क्या ख़़ए डिजाइनिंग के लिए यहां पर हमें लेना होगा एक गुरुप बॉक्स लेंगे हम तो गुरुप बॉक्स की जरीए हम यहां पर पहले चैटल होगा ओके तो हम सब्सक्रार होगा तो इसका लिए उसी पर चाईटल होगा और याप को ल Вас । सब्सक्राइब झाल सबसे चीबात हैं जो चॉकलेट ओके तो यह हमने यहां पर बैकरण कलर ले लिया हमें लेना है लेबल कंट knead to तो यह लिया मैंने एक यहाँ पर लेबल अब यह जो आप लेबल देख रहा हो इस लेबल का यहाँ पर हमें क्या देना है student का roll number ओके तो आपको यहाँ पर लिखना है अभी के लिए हमने एक टेक्ट बॉक्स यहाँ से ड्राइगन ड्रॉप कर लिया इस तरीके से यह होगा आपका roll number तो search student by roll number या आप यहाँ पर एक और आप सेम यही पर आपको यह कर देना है इसे आपको कॉपी करना है यहाँ पर पेस्ट कर देना है तो आपको थोड़ा सा य जो group box है इसे भी थोड़ा सा बड़ा कर लेना होगा या फिर हम क्या करेंगे अभी के लिए हम इसे यहाँ से इसके नीचे में यहाँ पर ड्राइगन ड्रॉप कर देते हैं इस तरीके से जो label है second label इसकी text property को आपको करना है change तो यहाँ पर क्या आपको देना है student name करके तो आ क्या करना है हमें search करना है student rule number से या student name से okay तो इस तरीके से आपधके से यहाँ वे सेपके सेब कर लो तो अब हम क्या करेंगे अब यह जो आप writers देखरों से च्सकी boule box अंब कर लेते हैं copy कर लेते हैं तो just आपको क्या सर्च कर सकते हैं और उसके बाद यहां पे हम देती है जैसे कि अगर आपको address से सर्च कarना है तो हो बो भी दे सकते हो तो it's address तो यह आपने इस तुरी के से बना लिए Search श्रॉदेंट यहां पर जो group box है, group box को आपको यहां पे change करना है यहां पे search student आपको देना है by its role number ओके यह आपको यहाप पर देना है search student by role number और यहाँ पर जो होगा आपका search student by name तो इस तरीके से अपने इसे group box जो है इसे आपने design यहाँ पर कर लिया है तो यहाँ पर जो मिर पास address वाला जो label दे रहे हैं तो यहाँ पर हमें address की कोई जुरूरत नहीं ह तो यहाँ पर हम यहाँ ऐसा करते है father's name कर देते हैं ठीक है यहाँ पर जो भी student का father's name होगा आप उससे भी ऐसे search कर सकते हैं ठीक है father's name तो यह हमने यहाँ पर बना लिया अब हमें क्या चाहिए इसके बाद हमें चाहिए यहाँ पर role number name class और father's name इतना information हमारे लिए काफी है तो यहाँ पर है student ID इस टेबल में student name father's name जेंडर फिर यह आपका last name ठीक है तो last name से भी आप यहाँ पर एक मिनट हमारे पस क्या है first name है यह और यह आपका surname यानि की last name है तो design में हमें last name भी चाहिए और आप mobile number से भी अगर search करना चाहते हैं तो यह भी एक best option है तो थोड़ा सा हम यहाँ पर modification करेंगे तो अब हम क्या करेंगे यह मारी जो design है तो actually यहाँ पर हम क्या करेंगे इसे थोड़ा सा हम यहाँ पर ज name ओके तो यह आपका first name हो जाएगा student का तो जो भी student होगा उसका यह first name हो जाएगा थोड़ा सा मित बढ़ा कर देते और इस तिरफ और इसे हम यह आप इस तरफ कर देते हैं यह आपका first name हो जाएगा तो this is text box number 1 और यह आपका यहां पर यह जो लेबल इसे copy कर लेते हैं तो it's student last name तो student क्या लिखना हम डारेक्टली आप लेखते हैं last name ओके तो यह हो जाएगा आपका last name और यहां कि यह जो आपका text box है इसी text box को हम यहां पर drag and drop कर लेंगे क्योंकि जो हमारे control है अगर आप उन्हें rename कर रहे हो तो अच्छी बात है नहीं कर रहे है तो इनका जो order हो वो सही होना चाहिए ताक कि आपको कोई problem इना create हो तो यहाँ पर हम यह आ चुके हैं यह आपका text box 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा तो first name हो गया, यह last name हो जाएगा, अब हमें क्या चाहिए, student का father's का नाम भी आपको चाहिए, तो यहाँ पर हम यह भी involve करेंगे, तो this is text box number 4, तो यहाँ पर इसे ले ले लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम यह जो label है, इसे copy करेंगे, यह label आपका यहाँ पर, इस label को क्या copy औ यह जो जाएगा, जिनके name same होगे, तो father's name से हम थोड़ा सा होने different, यह different हम create कर सकते हैं, तो it's a father's name हो जाएगा, आपका, ओके, तो यह आपका, इस तरी के साब इसे organize कर लेंगे, तो हम क्या करेंगे, इस text box से हमें copy करना है, 4 गो, तो right click करेंगे, इसे हमने किया copy, और जो है, आप यहाँ से, अगर आप mobile number से सर्च करना चाहते हो, तो just a type, okay, mobile number, तो आप mobile number से भी सर्च करना चाहते हो, तो यहाँ से भी कर सकते हो, तो यह record आपको यहाँ पर देखना हो बिल रहा है, homepage पर जढ़ेंगे, तो यहाँ पर पहले तो हम menu बना लेते हैं, it's fees payment, student fee, इ यहाँ पर double click करेंगे, इस menu पर, यहाँ पर double click और इसका जो भी code था, यह code हम कर लेते हैं, यहाँ से cut करेंगे, और इस code को हम home पे चलेंगे, this is homepage, यहाँ पर double click करेंगे, और यहाँ पर paste कर देंगे, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, एक नया menu create करेंगे, वो होगा आपका student fees payment, student fee payment करके, यह हमने यहाँ पर बना लिया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर double click करो, तो आपका जो fee payment वाला form है, वो open होके आए, तो उसके लिए वाला form यहाँ पर open होगा, एक बार मेंसे run करेंगे, तो यह हो गया run, तो यह design आप यहाँ पर देख रहे हो, तो एक बार मैं इसे run करता हूँ, तो हमने यहाँ पर login किया, fee पर आएंगे student payment, तो इस तरीके से यह form open होके आएगा, तो यहाँ पर यह form देख रहे हो, नीची आपको यह grid view है, आपका grid view है यहाँ पर यहाँ पर आपको यह searching के लिए आपको, फात्राइब से लिए पी आपको यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर डालते हो, तो वहाँ पर यह पर सर्च कर सकते हो, जैसे आप यह पर यह पर सर्च करोगे तो यहाँ पर grid view में वह value आजाएगी, student यहाँ 대한 information यहाँ से हम student की information निकाल दाएंगे, त्लिक यह और student information जब हम fees pay करेंगे तो वो हम इस particular table में entry करेंगे उसकी तो उसमें क्या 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 column होगे मैं आपको यहां पर देखा दूए उसमें होगा student का role number ठीक है तो role number हम रखेंगे और कोई total fees कितनी है class की तो paid कितना किया है उसने balance कितना उसको बच जाता है date क्या था status मतलब कि अगर उसने full payment कर दिया है तो एक status की full paid करके यहां पर दिखा देंगे तो यह हमारा table है अभी के लिए क्या करेंगे अभी के लिए हम चाहते हैं कि स्विए searching प्रफार्म हो पहले तो record आपक यहां पर लगा देते हैं क्यों इस तरह किसे तो जिसे अगर आपको roll number से search करना है तो आप एक बटन ले लिए इस पर roll number आप इंटर करो और यह आपका search बटन आप यहां पर क्लिक करो और इट से search ओके तो text play change करेंगे इसका font थोड़ा से आपको यहां पर change करना है font size और इस अब हमें क्या है जब यह page load हो तो grid view में सारा का सारा रिकॉर्ड हो है तो वह हम कैसे create करेंगे सबसे पहले perform development आ गया ठीक है तो यहां पर आप हम क्या करेंगे तो सबसे पहले आपको यह दो name space आपको यहां पर add करना है तो सबसे पहले हमारे पास क्या है data grid view तो लिखेंगे get student list तो यह मैंने यहां पर method यहां पर create कर दिया तो method हम बनाएंगे इसे हम रखेंगे private ओके private और इसका नाम दे देंगे यहां पर यह अपका method अब इस method में आपको code लिखना है जिसके थुरू आप क्या करोगे grid view को value supply करोगे तो जो code हम लिखेंगे वह सबसे अच्छा है कि यहां पर using statement का use करो ठीक है using और इसके अंदर क्या बनाएं आपको SQL it's SQL connection class का हम offset यहां पर create करेंगे connection string का code बट उससे पहले हम क्या करेंगे अच्छा यहां पर connection string का code पास करना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले आप कोई भी form one ले लिया form one के यहां पर आ जाते हैं तो यहां आप चाहो तो यह पूरा create करो या फिर आप directly यह जो आपने लिखा है configuration manager dot connection string तो आपको बस यही copy करना है यहां से और हम क्या करेंगे यहां पर इसके parameter constructor में हम यहां पर पास कर देंगे तो हम क्या create करेंगे एक आपको यहां पर फिर से using statement create करना है अब SQL command जो है आपका its s बना अब यहां पर आपको पास करना ही होती है query और आपका connection तो हमारी query क्या है हमारी query है कि हमें select करना है सारा record so select आप यहां पर क्या देंगे आप star from आपका जो table है कौन सा table है table का नाम है it's student info okay so student info से हमें सब कुछ select करना है student info और यह आपका using है तो इसका यहां पर आपको कर application को आपको open करना है तो हमें it's ql data reader का object क्या डी आर इस गॉल टू आपको कहा करना है cmd. इसका एक method होता है इट से execute reader करके आपको यह call करना है create करना है it's data table का object क्या ग्रेंगे it's dt is equal to new data table करके हम यह object क्या करेंगे यहां पर और फिर इसके बादम क्या करेंगे यहां पर आज बाते है आपको लेखना है D T. LOAD क्या और आंज आपको छुंगा वह आपको यहां परolonod करना है तो यह हमने यहां पर wykon ya अब क्या करेंगे इस USING red statement से यहां से बाहर आधाते हैं अभा मैं क्या करना है return करना है dto को आपके data table ऑप्जेट है आपको इससे क्या करना यहां पे return करना है it's dt so what happened मैं बताता हम अभी अभी क्लिए क्या करते हैं यह जो आपने dt object क्या है इसे हम यहां से अटा के इसे हम globally कर देते हैं यहां पे ओके तो क्यूंकि इसकी जरूत हमें आगे भी पड़ेगी तो इस तरीके से हमने यहां पे रिक्लियर कर दिया और फ तो जिसे form load होगा तो grid view में जो value आएगी कहां से आएगी इस particular method से आएगा यह method यहां पर run होगा तो यह method पूरा के पूरा value आपको यहां पर return करेगा तो grid view में इस particular table से सारी value आजाएगी तिक बार मैं आपको run करके यहां पर दिखाता हूँ फीस पे आते हैं student fees payment पे चलेंगे तो इस तरीके से आपका यह जो आप देख रहे हो यहां पर आपको जो student का सारा का सारा record आपको यहां पर देखने को मिल रहा है ठीक है अचा अब यहां पर क्या है कुछ ऐसे भी record है जिन्हें आपकी जरूर्द ही नहीं उनकी उनकी जरू इस अधर भी आप लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं जंडर भी आप देखा दो ठीक है तो आपको इतनी information यहां पर चाहिए तो हम क्या करेंगे अभी के लिए देखिए यहां पर मेरे पास मैंने query बना के रखी है यहां पर यहां पर यहां पर देख रहाए ठीक है अब मैं क्य क्या आए column का नाम role number rename हो जाए ठीक है ऐसा कुछ तो हम क्या करेंगे select query में हमने लिखा कि select करो student ID को as student ID जो column है इसका header student ID होगा तो उसको हमें क्या print करना है as role number तो data grid view में क्या show हो role number जहां पर हो student name वो पूरा का पूरा student name शो हो ठीक है और जहां पर surname हो सर नेम को जो लास्ट नेम तो हमने क्या लिखा यहां पर पर रोल नंबर लेखा फिर student का नाम फिर सर नेम तोब यहां पर क्या है यहांपर student ID है student name father's name जेंडर फिर सर नेम तो अब जिस भी order में चाहोगे तो यह मैंने a query बना लिया यहांपे तो मैंने query क्या लिया last name फिर सब्सक्राइब रुप siya पे लिए अगे रैंगे और्म आंपकर मझाए को सब्सक्राइब है यहां को सब्सक्राइब करें देखें मोलने यह पे चीज़ में देटाब बहत नहीव किया यहां पर ठीक है year को year address को address from table का नाम ठीक है यह जो query है जब आप इस query को यहां पर मैं करूंगा यहां पर इसे select किया इसे execute किया तो आप यहां पर देख सकते हैं क्या किया रहा है student role number as student ideas role number तो यहां पर देखे रोल number आपका 123 ठीक है कर देखा हूं जब मैं यहां पर इसे करता हूं run तो यहां पर जो भी information आपको आ रहा है आप देख सकते है student ID for std student name f name gender surname पर मैं चाहता हूं यह change हो जाए तो इसके लिए क्या करेंगे हमारे पास जो हमने query copy की है इसी query को हम यहां पर आजेंगे और यह जो आपने लिखा है select star इसको आपको यहां पर देख सकते हैं तो मैंने you squari को यहां पर पेस्ट ए तो आप चाहो तो select star भी काम करेगा और यह भी काम करेगा ठीक कर दोनों ही सही है पर यहां पर क्या होगा आपको जो जरूरी information आप चाहते हैं कि यापर पर आप देख सकते हो यह पूरा का परती यहां पे तीन है और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं अब मैं क्या चाहता हूं कि जैसे कि मैं जैसे सर्च करना है, तो यहाँ पर अगर मैं किसी स्टूडेंट का रोल नंबर इंटर करके सर्च पर क्लिक करूं, तो वो record हमें यहाँ पर visible हो, grid view में, ठीके, तो यह काम कैसे होगा, तो इसके लिए हम यहाँ पर search बटन पर code करेंगे, तो सबसे पहले हम इसे stop कर करते हैं, अब हम चलेंगे form के design में आ जाते हैं, ओके तो यहाँ पर form के design में, यह हमारा text box number one है, तो search बटन पर करेंगे double click, तो यहाँ पर आगए button का click event, और यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जो हमारा text box है, हम उसे देखते हैं कि वो empathy तो नहीं है, एक बार हम चे empathy जो होता है, आप उसे यहाँ पर apply करो, यह जदा best होता है, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए हम एक function ही बना देते हैं, तो आपका यह जो function था, get student list करके यह हम function copy कर लेते हैं, यह हम पूरा का पूरा function ही हम copy कर लेते हैं то على चाप जाते हैं आ यहा तक यह पूरा function हमने copy कर लिया अब आ जाते हैं यहां पर इस ये button है इस button के curly bracket रहे पाहर आएंगे और यहां पर हम यह function paste कर देंगे अब यह function है इस function का यहां पर वाइट कर देंगे इसे ठीक है private वाइट कर दिया मैंने और इसका नाम है get list get list by role number तो इस तरिके से हमने एक function दे दिया इसका नाम दे दिया अब इस function में आपको ये दो चीजे यहां से इसे delete कर देना है और आपको return भी कुछ नहीं करना यहां पे ठीक है यहां पे हमें कुछ भी return नहीं करना है तो हमें क्या करना है यहां पे जो हमारी query होगी तो यह select student ID यह सब सारी चीजे सही होगी इसी query में हम क्या करेंगे यहां पे लगाएंगे where condition यहां पे हम लिखेंगे where it's क्या है आपका student ID तो not a student ID हमारे पास क्या है role number तो आपको यहाँ पर लिखना है it's role number, role number क्या होगा is equal to single quotation and double quotation and double plus यहाँ पर जो आपके text box 1 की value होगी आपको वो value यहाँ पर देना है basically जो text box जो होगा वो क्या होगा integer type की value देगा तो आपको क्या करना इसे convert करना है it's convert.to into 32 ओके इसे हम integer में convert करेंगे integer में convert करने के बाद हम यह check करेंगे कि यह जो हमने आप यह role number इंटर किया हुआ है वो database में available है कि नहीं तो अभी हमने क्या किया role number ही गया basically जो column है आपका अगर मैं आपको देखा हूँ तो यह column क्या है it's student id ठीक है तो यह student id है तो अगर हम role number से check करते हैं अगर यह काम करेगा तो ठीक है नहीं तो फिर हम उसे change करके student id ही करेंगे ठीक है अब जब यहां पर हो जाएगा तो इसके बाद आपको यहां पर create करना है sql data adapter da is equal to new sql data its data adapter और यहां पर आपको cmd जो है pass कर देना है उसके बाद हम यहां पर एक data table का object create करेंगे data table dt2 क्योंकि dt नाम से हमने create कर लिया एक और हम create करेंगे data is equal to new its data table अब हम क्या करेंगे da.fill method के तरू हम dt2 वाले object में value fill करेंगे फिर हमारे पास जो data grid view 1 है .data source is equal to dt2 तो grid view को हम यह pass कर देंगे अब इसे हम यहां पर save कर लेते हैं होगा क्या जब आप यह जो function है इस function को हम call करेंगे कब call करेंगे जब यह आपका else condition यहां पर true होगा तो यह function हम यहां पर call करेंगे इस तरीके से और फिर यहां पर आपको value जो है वो display होगी यहां यहां पर आएंगे student पर चलेंगे आपको search करना है तो यहां पर आपर enter किया आपने लिखा number two search पर click किया अब यहां पर क्या problem हो रही है click तो किया पर यह कह रहा है कि invalid column name role number very good क्योंकि basically हम database से search कर रहे है तो database में आपका जो role column का नाम होगा वो क्या होगा वो आपका student id ही होगी तो std under space id ओके फिर से चलेंगे यहां पर अब यहां पर यहां पर number two और search यहां पर click किया तो आप देखते है number two बंदा यहां पर दिख रहा है आपकी बार देते है number one search पर click किया तो यह बंदा यहां पर दिख रहा है तो यह तो सर्च हो जा रहा है अब हम क्या चाहते हैं जीथी कि यहाँ पर हम एगर student के name से search करना हो तो मैं चाहता हूँ जैसे यहाँ पर मैं कोई भी यहाँ पर नाम लिखूँ तो वो record अगर available हो तो यहाँ पर display हो तो उसके लिए हम एक चीज़ देख लेते हैं और इस बार हम क्या करेंगे फिर हम grid view में जो भी value available है फिर उसको हम आसानी से filter करके यहाँ पर search कर सकते हैं तो यह मैं आपको एक तरीका बताता हूँ यहाँ पर तो जिसके तुरू हमें event होता है जिसका नाम क्या है text change event तो आपको यहाँ पर क्या करना है double click करना है जब आप double click करोगे तो इस तरीके से text box 2 का एक यहाँ पर event generate हो जाएगा यहाँ प्रेट करना होगा its data view का object हम create करेंगे तो data view dv is equal to आपके पास जो data table का object है और उसमें यहाँ पर क्या करना आपको default view करना है ठीक है default view हम कर देंगे यानि कि जो आपके data set यानि कि जो भी grid view में जो भी value आ रही कहां से आ रही है data set object के तुरूआ रहे है तो इसमें जो default view है उसी view को हम search कर रहे है ना कि database का connection का code हम यह सब सारी चीज़े नहीं करने वाले तो हम क्या लिखेंगे dv dot हमे यहाँ पर क्या करना ही यहाँ पर टाइब करना है double quotation उसके बाद आपको यहाँ पर देना है उस particular row का नाम तो यह किस लिए है यह है आपके student name करके आप एक बार ज़रा सा आपको यहाँ पर query पर चलेंगे हैं उपर query क्या दिया है है हमने select एक पर यहाँ पर student name as student name तो आपको यह copy करना यहाँ पर ठीक है तो यह आपने किया student name copy किया अब आपको यहाँ पर क्या देना है student name यह क्या होगा आपको देना है like सब्सक्रीन है यहां पक्रलाइक प्लाइक भाद है सिम्रीन था है. आपको देना है और है यहां पर यहां पर देनाında रहां है प्लस यह स्द्समें, रहे हैं ठीक है तो इस तरीके से हमने यह बना दिया अब हम क्या करेंगे इसे हमने सेव कर लिया है सेव करने के बाद हम चलेंगे एक बार इसे हम रन करेंगे यहां पर आजाते हैं login हो गए हम यह हमारा form आ गया तो अगर हम यहाँ पर search करना है तो इस बार जैसे कि हम लिखते हैं यहाँ पे तो जैसे ही मैंने v type किया तो वो 2 नाम आ गए जिसमें की यह v alphabet यहाँ पर available है तो यहाँ पर जैसे मैंने v j ठीक है तो यह आपका आ गया अब जैसे कि अगर मैं यहाँ पर type करूँ S तो S से सिर्फ एक ही नाम available है ठीके तो इस तरीके साब आसानी से सर्च कर पाओगे तो अब हम first name का हो गया हमारा अब same जैसे हमने first name के किया था वैसे last name का करेंगे तो इसे select करना है property में चलेंगे यहाँ पर आएंगे event section में आजाएंगे यहाँ पर एक event है tax change event तो यहाँ पर double click करेंगे तो इसका यह event आजाएगा तो हमें क्या करना है यह पूरा का पूरा जो code है आपको copy कर लेना है ठीके यह copy किया हमने और यही code हम यहाँ पर paste कर देंगे ओके अब इसमें modification क्या करना है पहले तो आपको यह control का नाम control का नाम 3 है तो यहाँ पर क्या देना है text box 3 से आ रही value अब यहाँ पर column का नाम क्या होगा column का नाम हो जाएगा यह last name जो column आपके grid view में display हो रहा है आपको उस column का नाम देना है ना कि database का ठीके database का नाम तब देंगे जब आप database का code लिखेंगे पूरा connection open करेंगे फिर हाँ पर query run करेंगे फिर data वहाँ से आएगी ठीके तो जब आप वो साला procedure अपना होगे तो उस case में आपको यहाँ पर वो column का नाम लिखना है जो database का आ रहा है ठीके हम यहाँ पर क्या कर रहे है जब यह page load होगा तो उसी time पर data grid view में value आ जाएगी तो हम क्या करें जो value आई हुई है data grid view में उस पर आपको यहाँ पर search apply करना है filter apply करना है ठीके तो same आपको सारे control के साथ करना है तो इसके भी property में चलेंगे event पर आएंगे text change event पर आजाते हैं अब यहाँ पर भी आपको paste कर देना है इस बार क्या होगा यह आपका होगा father's name के लिए तो f-a-t-h-e-r father और इसका नाम father name ठीके father name से आ रहे है value और यहाँ पर control का नाम क्या है it's a text box number four तो आपको इसे save करते जाना है ठीक है फिर next जो है आपका वो है आपका class तो class को select करें text change event में चलेंगे यहाँ पर आपको paste कर देना है और यहाँ पर आपको क्या देना है it's class और control का नाम आपको देना है text box five तो आप इसे save करते चलें फिर आपको इसी तरीके से चलना है mobile number वाले text box की तरफ यहाँ पर आएंगे इसके text change event पर चलेंगे यहाँ पर भी फिर से आपको same code लिखना है बस आपको यहाँ पर column का नाम जो है वो change करना है it's mobile ओके यह आपने save कर लिया और column का नाम क्या है six ओके तो यह भी आपने यहाँ पर save कर लिए अब क्या होगा जब आप इसे run करोगे अब searching आपकी यहाँ पर असान हो गई ठीक है एक बार आपका page load हुआ grid view वे value आ गई उसके बाद आपको database से कोई लेना देना नहीं है directly आप यहीं से searching apply कर सकते हो जैसे कि मान लो मैं अगर search करो ठीक है जैसे मैंने su type किया सुमन्त यह आ गया तो first name से करना हूँ पर अगर मैं जैसे की last name क्या है y है तो यहाँ पर अगर आप y इंटर करोगे तो y से कोई recording नहीं है ठीक है तो उसकी लिए को क्या करना है आप last name से search करना चाहते हो तो इस वाले text box में type करो y तो y जो होगा जो भी last name होगा जिसमें यह character होगा वो आपको दिखाए देगा अगर आप यहाँ पर k type करते हो तो last name में कोई ऐसा कोई name ही नहीं है जो k से start हो पर father name में है k से 2 value तो चलेंगे father name text box में यहाँ पर type करेंगे k तो जैसे आपने k type किया तो k से जितने भी name होंगे वो आ जाएंगे और आपने यहाँ पर e तो एक ही नाम यहाँ पर available है ठीक है तो वो आ गया यहाँ पर अब जैसे कि आप जैसे आप पर delete करोगे तो फिर से आप जितनी भी value है वो आ जाएंगी class से type करना है तो CL तो यहाँ से देखो class दो ऐसे record है जिसमें C-A-L-C-L-A-S ठीक है class और class 3 करोगे तो ही नहीं class 2 करोगे तो class 2 यहाँ पर available है अब आप mobile नंबर से करना चाहते हो तो यहाँ पर type कर आप लिखा 099 ओके तो mobile number के case में क्या हो रहा है तो एक चीज़ आप देख लिए आपकी यह जो query है आपको यहाँ पर जो आपका get student वाला function है get student ठीक है यह जो आपका get student list वाला function है इस function में जहाँ पर आपने query लिखा है इस query में आपको यहाँ पर address के बाद आपको mobile number भी यहाँ पर क्या करना है उससे भी यहाँ निस्प्ले करना है ठीक है तो आपको वो भी देना यह तो उसके आपको क्या करना है आप इसे सेव कर लो और तब यह आपका मुबाईल नंबर भी यहां से सर्च करके आपको देगा ठीक है तो हमने इसे यहां पर रं किया यहां पर आजाते हैं और जैसे अगर यहां पर 0 डबल नाइन टिके तो ट्रिपल लाइन से कोई नहीं है 0 डबल लाइन से यहाँ पर एक रिकॉर्ड है ठीके 0 डबल नाइन एट टिके इन दोनों में 098 और 098 यह भी है अगर 6 देखें तो 6 किसी में नहीं है 7 देखें तो 7 दोनों में अवेलेबल है 098 7 ठीके और उसके बाद अगर एक और 7 यहाँ पर type करोगे तो यह ऐसा कोई यहाँ पर record available है ही नहीं ठीक है तो यहाँ से भी search कर सकते हो तो यह तो था तरीका आपको कैसे value जो है search करना है तो अभी क्या है अभी आप यहाँ से यह record search कर पा रहे हो आपके grid view में यह record display हो रहा है और अब हम इसमें आगे बढ़ेंगे कि payment में और क्या क्या चीज़े चाहिए तो अब मैं चाहता हूँ जब आप इस पर double click करो तो वो value इन particular जो आपके control यहाँ पर बनाए है इस control में वो value यहाँ पर आ जाए अब जब value यहाँ पर आ जाएगी उसके बाद हमें payment की जो detail है आपको वो भी यहाँ से भ सब्सक्राइब करें और दोस्तों तक शेयर करें तो मिलते हैं नए वडियो में तब के लिए बाबाए